हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल haresh classes पर। आज हम इस वीडियो में ट्रांसफॉर्मेशन के अंतर्गत एक्सीलेंट इंग्लिश ग्रामर बुक में जो एक्सरसाइज 3a और 3b आप लोगों को दी हैं, इन्हें बहुत ही आसान शब्दों में विद कॉन्सेप्ट के साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इस एक्सरसाइज के अंतर्गत आप लोगों को सभी सेंटेंस असर्टिव दिए गए हैं, जिन्हें आपको एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इंटरचेंज करना है। तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को बताना चाहूँगा असर्टिव सेंटेंस के बारे में। तो साथियों, असर्टिव सेंटेंस सब्जेक्ट से प्रारंभ होता है, उसके बाद वर्ब, ऑब्जेक्ट और लास्ट में आपको फुल स्टॉप देखने को मिलेगा। तो आप कह सकते हैं ऐसे वाक्य जो सब्जेक्ट से शुरू हुए हैं और फुल स्टॉप पर समाप्त हुए हैं, वे असर्टिव सेंटेंस कहलाते हैं। असर्टिव सेंटेंस आपके दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है आपका पॉजिटिव, जैसे मैंने कहा वह एक लड़का है, तो ये कैसा है आपका पॉजिटिव सेंटेंस। दूसरा होता है आपका नेगेटिव, जिसे आप नकारात्मक कहते हैं, जैसे मैंने कहा वह एक लड़का नहीं है। लेकिन एक बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है, जब आप एक असर्टिव सेंटेंस को इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इंटरचेंज करें तो दिए गए दोनों वाक्यों का जो अर्थ है, जो मीनिंग है, वो बिल्कुल भी परिवर्तित नहीं होना चाहिए। अब थोड़ा सा इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में देख लेते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है क्लोज एंडेड, जो हेल्पिंग वर्ब से प्रारंभ होता है और क्वेश्चन मार्क पर ख़त्म होता है। अब इसे मैंने क्लोज एंडेड क्यों कहा है, क्योंकि ऐसे वाक्यों का आंसर केवल आप यस या नो में दे सकते हैं। जैसे मैंने आपसे पूछा क्या आप एक छात्र हो, अगर होंगे तो यस कहेंगे, नहीं होंगे तो आप नो कहेंगे। दूसरा होता है आपका ओपन एंडेड, जो डब्ल्यू एच वर्ड से प्रारंभ होता है और क्वेश्चन मार्क पर समाप्त होता है। अब इन्हें मैंने ओपन एंडेड क्यों कहा, क्योंकि ऐसे वाक्यों के आंसर आप एक से ज़्यादा दे सकते हैं। तो आइए देखते हैं पहले सेंटेंस को, जिसमें आपको दिया है नेहरू वॉज ऑनर्ड एवरीवेयर, यानी कि नेहरू को हर जगह सम्मानित किया गया। तो कॉन्सेप्ट लिख लें, दिया गया आपका असर्टिव सेंटेंस पॉजिटिव है, यानी कि जिसमें आपको सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद मेन वर्ब और अंत में आपको ऑब्जेक्ट के बाद फुल स्टॉप दिया है। तो जब आप इसे इंट्रोगेटिव सेंटेंस में कन्वर्ट करेंगे तो सबसे पहले टेंस के अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब लिखनी है, उसके बाद आपको सब्जेक्ट लिखना है। अब ये है असर्टिव सेंटेंस आपका पॉजिटिव है तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस को आपको नेगेटिव बनाना होगा, अर्थात आपको किसका प्रयोग करना है, नॉट का। तब उसके बाद आप लिखेंगे मेन वर्ब और उसके बाद जो भी अदर वर्ड आपको दिए हैं और अंत में लगाना होगा आपको क्वेश्चन मार्क। तो पहली बात क्या है, असर्टिव सेंटेंस अगर पॉजिटिव है तो सबसे पहले हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो सबसे पहले हमें क्या लिखना है, हेल्पिंग वर्ब। उसके बाद आप क्या करोगे, सब्जेक्ट को लिखोगे। अगर ऊपर नॉट नहीं दिया है तो नीचे आपको नॉट लगा देना है। अगर यहाँ आपको नॉट दे तो आपको ध्यान रखना है नीचे से आपको नॉट को हटा देना है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। तो सबसे पहले आप वर्ब को आगे लेकर आएंगे तो ये हो जाएगी वॉच, उसके बाद नेहरू। अब इसमें आपको नॉट नहीं दिया है तो क्या लगाना है आपको, नॉट। आगे आप लिख देंगे ऑनर्ड, एच साइलेंट रहता है मेरे प्यारे साथियों, ऑनर्ड एवरीवेयर, एवरीवेयर। ये हो गया आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस। हिंदी कर लीजिए, नेहरू को हर जगह सम्मानित किया गया, और इसका अर्थ है नीचे वाले का, क्या नेहरू को हर जगह सम्मानित नहीं किया गया, तो नहीं में आपका यस है, यानी कि हर जगह नेहरू को सम्मानित किया गया। आगे देखिए, नन कैन अवॉइड इट, इससे कोई भी नहीं बच सकता है। तो साथियों असर्टिव सेंटेंस आपका एक नेगेटिव सेंटेंस है और उसमें आपको नन या फिर नोबडी, नोबडी, या फिर मैं बात करूं नन हो गया या फिर नोबडी हो गया या नो वन हो गया, ठीक है, ये वर्ड आपको दिए हैं। तो एक काम तो आपका ये आसान है कि आप इन सभी वर्ड को हटा दें और इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाते समय आप हु का या प्रयोग कर दें। किसका प्रयोग कर दें, हु का। अगर इस प्रकार से आप नहीं बनाना चाहते हैं तो दूसरा तरीका ये है कि इन सभी वर्ड से पहले आप टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब लिख दें। क्या लिख दें, टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब। नन है, नो बडी है या फिर नो वन है, इनकी जगह पर आपको पहले एनी का प्रयोग करना है। अब बड़ी है तो आप बड़ी लिख देंगे, यानी कि एनी बड़ी। अगर नो वन है तो आप लिख देंगे एनी वन। इस चीज़ को आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लो और दोनों से मैं आंसर आपको बताता हूँ। तो देखिए, एक तो आप नन की जगह पर हु लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं आप who can avoid it, avoid it, यानी कि इससे कौन बच सकता है? तो आपका आंसर होगा इससे कोई भी नहीं बच सकता है। अगर आप नहीं लिखना चाहते हैं तो सबसे पहले आप कैन का प्रयोग करें। नन हो, नो वन हो, नो बडी हो, तो इसके स्थान पर आपको सबसे पहले एनी लिखना है। ठीक है, अब ये नन है तो आप इसकी जगह पर वन लिख देंगे, एनी वन। अब साथियों ये नेगेटिव है तो आपको यहाँ नोट लगाने की आवश्यकता नहीं है। आगे आप लिख देंगे अवॉइड इट और क्वेश्चन मार्क। क्या कोई भी इससे बच सकता है? तो इसका आंसर होगा इससे कोई भी नहीं बच सकता है। आगे देखिए, the sun can never set in the east, सूर्य कभी भी पूर्व में अस्त नहीं हो सकता है। तो साथियों असर्टिव सेंटेंस में अगर आपको नेवर देखने को मिले तो उसके स्थान पर आपको एवर लिख देना है, और एवर देखने को मिले तो उसके स्थान पर आपको नेवर लिख देना है। तो सबसे पहले आपको वर्ब आगे लिखनी है तो आप लिखेंगे कैन, उसके बाद आप लिखेंगे द सन, द सन, और नेवर दिया है तो उसके स्थान पर आप लिख देंगे एवर, आगे लिखेंगे सेट इन द ईस्ट. कितना आसान है ना, आसानी से आप लोग बना सकते हैं। East question mark. Can the sun ever set in the east, क्या सूर्य कभी भी पूर्व में अस्त हो सकता है? तो इसका आंसर क्या होगा? सूर्य कभी भी पूर्व में अस्त नहीं हो सकता है। आगे देखिए, एवरीबडी नोज हिम, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति उसे जानता है। तो ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट है। तो सबसे पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब लिखना होगा। एवरीबडी हो गया, ये सिंगुलर है तो आप लिख देंगे डज, उसके बाद आप लिख देंगे एवरीबडी, एवरीबडी। अब देखिए ऊपर असर्टिव है तो आपको यहाँ नॉट का प्रयोग करना है, नो। अब आपका वी वन हो जाएगा तो आप लिख देंगे नो, आगे लिख देंगे him, question mark. Does everybody not know him, क्या प्रत्येक व्यक्ति उसे नहीं जानता है? तो इसका मतलब है प्रत्येक व्यक्ति उसे जानता है। दूसरा कॉन्सेप्ट है, अगर एवरी वन आया है, एवरीबडी आया है तो इसके स्थान पर भी आप हु को लिख सकते हैं। हु के बाद आपको टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब लिखना है। अब ये आपका एवरीबडी है या एवरी वन है, उसके बाद आपको यहाँ नॉट का प्रयोग करना है, फिर आप बी वन लिखेंगे और आगे ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड। ठीक है, इस प्रकार से भी देख लेते हैं। तो एवरीबडी की जगह पर आप लिख सकते हैं हु, उसके बाद आपको लिखना होगा डज नॉट। क्या लिखना होगा? डज नॉट. आगे आप लिख देंगे नो हिम, नो हिम।
क्वेश्चन मार्क, यानी कि उसे कौन नहीं जानता है, तो इसका मतलब है उसे हर कोई जानता है। कॉन्सेप्ट लिखते रहें, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब अगले का आंसर तो आप आसानी से बना सकते हैं, कमेंट में सेंड कीजिए, तब तक मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, डज, उसके बाद आप लिख देंगे एवरीबडी, एवरीबडी, आगे आप लिखेंगे नॉट, नॉट, क्योंकि नॉट नहीं है तो हमें नॉट लगाना है। उसके बाद हो जाएगा like to earn, to earn name and fame. Fame का मतलब होता है ख्याति या प्रसिद्धि, जैसे आप कहते हैं हिंदी में, वो इंग्लिश में reputation. Does everybody not like to earn name and fame, क्या प्रत्येक व्यक्ति नाम और ख्याति कमाना नहीं चाहता है? तो इसका मतलब है हर कोई नाम और ख्याति कमाना चाहता है। हु से कैसे बनाओगे आप? एवरीबडी की जगह पर आप लिख दोगे हु, उसके बाद डज नॉट, क्योंकि हु भी सिंगुलर सब्जेक्ट होता है, हु डज नॉट. आगे आप लिख देंगे like, like to earn, to earn name and fame और अंत में क्वेश्चन मार्क, यानी कि नाम और ख्याति कौन कमाना नहीं चाहता है, तो इसका मतलब है हर कोई नाम और ख्याति कमाना चाहता है। आगे देखिए, द अर्थ इज राउंड, पृथ्वी गोल है, तो सबसे पहले आप यहाँ लिंकिंग वर्ब लेकर आ जाएंगे इज, उसके बाद आप लिख देंगे द अर्थ, अब ऊपर नॉट नहीं है तो यहाँ आप लगा देंगे नॉट, ठीक है भाई। आगे आप लिख देंगे round. Is the earth not round, क्या पृथ्वी गोल नहीं है? तो इसका मतलब है पृथ्वी गोल है। अगला है no one is mightier than God, यानी कि कोई भी भगवान से अधिक शक्तिशाली नहीं है, तो वही नो वन आ गया। सबसे पहले आपको मैं एनी वन से बताता हूँ, तो सबसे पहले आप लिखेंगे इज, नो की जगह पर आप लिख देंगे एनी, क्या लिख देंगे साथियों, एनी। ये लिख लेना, नो हो तो उसकी जगह पर आप एनी लिख देंगे और एनी हो तो उसकी जगह पर आप नो लिख देंगे। और आगे आप लिख देंगे वन, फिर आपको नॉट लगाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये नो नेगेटिव है। आगे आपको लिखना होगा माइटर, माइटियर, मैंने गलत पढ़ दिया है, माइटियर। उसके बाद आप लिखोगे than God, question mark. Is anyone mightier than God, क्या कोई भी भगवान से अधिक शक्तिशाली है? अगर ऐसे नहीं बनाना चाहें तो आप नो वन की जगह पर क्या लिख सकते हो, हु इज, आगे आप लिख देंगे माइटियर, माइटियर देन गॉड, यानी कि ईश्वर से कौन शक्तिशाली है। तो आपका आंसर होगा ईश्वर से कोई भी शक्तिशाली नहीं है। आगे देखिए, no wise man will behave so, यानी कि कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति ऐसा व्यवहार नहीं करेगा। ये बात सही है। तो साथियों यहाँ आप नो की जगह पर कहीं हु मत लिख देना, क्यों, यहाँ आपके पास नाउन है, वो तो आपको नन की जगह पर, नो वन की जगह पर, या फिर हम बात करें नो बडी की जगह पर लिखना है। तो यहाँ आपको सबसे पहले वर्ब लेकर आनी है, तो आप लिख देंगे will. No को आपको मैंने बताया अभी एनी में बदल देंगे। आगे लिखेंगे आप वाइज मैन, नॉट लगाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये निगेटिव है। आगे आप लिख देंगे बिहेव सो, क्वेश्चन मार्क। क्या कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति ऐसा व्यवहार करेगा? तो इसका आंसर होगा no wise man will behave so. आगे देखिए, long life does not make a man great, यानी कि लंबा जीवन एक व्यक्ति को महान नहीं बना सकता है। ये बात बिल्कुल सही है। भगत सिंह को आप याद करते हैं, जीवन कम था लेकिन उनके अच्छे कार्यों के लिए। तो इसे आप नेगेटिव बनाओगे तो सबसे पहले आप लेकर आएंगे डज, फिर आप लिख देंगे लॉन्ग लाइफ, लॉन्ग लाइफ। अब आपको नॉट दिया है तो नॉट हटा देना है, क्या लिख देंगे मेक, आगे a man great, question mark लगाना ना भूलें। क्या लंबा जीवन एक एक व्यक्ति को महान बना सकता है? तो इसका मतलब होगा कि long life does not make a man great. आगे देखिए, nobody else could have done it, यानी कि अन्य कोई व्यक्ति इसे नहीं कर सका। तो साथियों यहाँ नोबडी आपको दिया है, आप चाहें तो बस नोबडी की जगह पर क्या लिख दें, केवल हु, आगे पूरा जोड़ दें else could have done it, question mark, ठीक है। या फिर ऐसे नहीं बनाना चाहें तो आपको मैंने नो की जगह पर क्या बताया है, एनी, लेकिन आपको कुड आगे लेकर आना होगा। सबसे पहले आप लिखेंगे could, no को आप बदल दोगे एनी में, एनीबडी, एनीबडी एल्स, ठीक है। उसके बाद आप लिख दोगे have done it. दोनों तरीके से आप बना सकते हैं, ठीक है। जौन सा बेस्ट लगे वो आप अपना लीजिएगा, और पेपर में दोनों से बना कर आएँ तो अच्छा है। अभी नीचे वाले का क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट में सेंड करेंगे। Nobody would like to be called a fool, इसका कमेंट आप मुझे कमेंट में सेंड करेंगे आंसर। बारे में मैं बता देता हूँ, इससे मैच कर लेना बाद में। Nobody would like to be a slave, यानी कि कोई भी व्यक्ति एक दास बनना नहीं चाहेगा। तो नोबडी की जगह पर ही आप क्या लिख सकते हैं, हु, आगे आप लिख देंगे would, would like to be a slave, a slave, यानी कि एक गुलाम बनना कौन चाहेगा। तो इसका मत-, मतलब है कोई भी एक गुलाम बनना नहीं चाहेगा। दूसरे प्रकार से आप ऐसे बना सकते हैं, सबसे पहले आपको लिखना होगा वुड, नो की जगह पर आप लिख देंगे एनी बडी, उसके बाद आप लिख देंगे like to be a slave. ठीक है, जौन सा बेस्ट लगे वो आप बना सकते हैं। आगे देखिए भैया, एवरीबडी लव्स his motherland, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी मातृभाषा से या नहीं मातृभूमि से प्रेम करता है। Everybody loves his motherland, प्रत्येक व्यक्ति अपनी मातृभूमि से प्रेम करता है। तो आप देखिएगा, आप चाहें तो हु, आ, हु का प्रयोग कर सकते हैं एवरीबडी की जगह पर हु। अब नेगेटिव बनाओगे तो डज नॉट, प्रेजेंट इंडेफिनिट है ना, डज नॉट। आगे आप लिख देंगे लव हिज मदरलैंड। ठीक है भैया, एक तो ये हुआ, यानी कि अपनी मातृभूमि से कौन प्रेम नहीं करता है, तो इसका मतलब है हर कोई अपनी मातृभूमि से प्रेम करता है। दूसरे प्रकार से आप ऐसे बना सकते हैं, डज एवरीबडी, एवरीबडी, आगे आप लिखेंगे not love his motherland, question mark. ठीक है, क्या प्रत्येक व्यक्ति अपनी मातृभूमि से प्रेम नहीं करता है, तो इसका भी मतलब होगा हर कोई अपनी मातृभूमि से प्रेम करता है। आगे देखिए, no, uh, no one can put up with such a confidence, यानी कि कोई भी व्यक्ति ऐसे विश्वास के साथ पुट अप नहीं, यानी कि नहीं पहन सकता एक तरीके से। तो यहाँ भी नो वन आया है तो आप हु का ही प्रयोग कर दें बस केवल। Who can put up with such a conduct, conduct लिखा है यानी कि आचरण। और दूसरे प्रकार से आप चाहें तो ऐसे बना सकते हैं, कैन, नो की जगह पर एनी वन, आगे आप लिख देंगे put with such a conduct, conduct माने भैया होता है आचरण। ठीक है, क्वेश्चन मार्क। आगे देखिएगा, it is no good to help a mean man, यानी कि एक नीच आदमी की मदद करना अच्छा नहीं होता है। तो साथियों जब भी सेंटेंस आपको नो गुड दे, क्या दे, नो गुड, तो आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको लिखना होगा व्हाट गुड, ठीक है, उसके बाद आप लिख देंगे is it, आगे जो भी सेंटेंस दिया है उसे आप जोड़ देंगे, या फिर आप दूसरे प्रकार से वैसे ही बना सकते हैं। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आगे ले आएंगे, तो पहले मैं हेल्पिंग वर्ब से बता देता हूँ आपको। इज आगे आ जाएगा, फिर उसके बाद it, no को आप बदल दोगे एनी में, आगे आप लिख दोगे गुड, ठीक है, to help, to help a mean man, question mark, ठीक है। एक तो ऐसे बना सकते हैं, is it any good to help a mean man, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं what good, उसके बाद is it, no को आप हटा ही देंगे यहाँ से, हो ही गया है वो, ठीक है। आगे आप लिख देंगे to help, to help a mean man, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा आपका। जब भी आपको नो गुड दे आप किसका प्रयोग कर देंगे, what good का। आगे क्वेश्चन देखिए, everybody likes to be prosperous, यानी कि हर कोई समृद्ध होना चाहता है। तो एवरीबडी आया है तो आप हु का प्रयोग कर दें, हु, आगे आप लिख देंगे डज not, does not, अब हो जाएगा आपका लाइक, आगे टू बी प्रॉस्पर्स, प्रॉस्पर्स का मतलब होता है समृद्ध, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। या फिर आप वैसे भी बना सकते हैं does everybody not like to be prosperous. एक क्वेश्चन ये बोर्ड एग्जाम में लगातार आपसे पूछा गया है, 2022 में भी आया है और 2024 में आया है। मैं लिख रहा हूँ क्वेश्चन, ध्यान से ऑब्जर्व कीजिएगा। There glory can never fade, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है लगातार। तो आप इसका नेगेटिव कैसे बनाएंगे एक बार मुझे कमेंट में सेंड कीजिएगा। वैसे मैं आंसर आप लोगों को आगे इसका बताने जा रहा हूँ, ठीक है। आइए देखिए, ये सेकंड एक्सरसाइज है, इसे भी देख लेते हैं। Everybody loves to be praised, यानी कि हर कोई आ, प्रशंसा कर, करवाना पसंद करता है, यानी कि हर कोई अपनी प्रशंसा करवाना पसंद करता है। तो यहाँ एवरीबडी आया है, सबसे पहले आप हुई लिख दें, हु, आगे आप लिख देंगे does not love, first form रह जाएगा to be praised, to be praised, question mark. अगर ऐसे नहीं बनाना चाहें तो आप ऐसे लिख दें does everybody not love to be praised, जो भी आपको सूटेबल लगे। A wise man is honoured everywhere, एक बुद्धिमान व्यक्ति हर जगह सम्मानित होता है। तो यहाँ इज आया है, सबसे पहले इज लेंगे, उसके बाद अ वाइज मैन, वाइज मैन, अब नॉट नहीं दिया है तो आपको नॉट लगाना है। आगे आप लिख देंगे ऑनर्ड, honoured everywhere, everywhere, question mark. ठीक है, क्या एक बुद्धिमान व्यक्ति हर जगह सम्मानित नहीं किया जाता है? तो इसका मतलब है एक बुद्धिमान व्यक्ति को हर जगह सम्मानित किया जाता है। Drinking is harmful for health, यानी कि मदिरापान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। सीडीएस में ऐसा आपसे पूछा गया था पार्ट्स ऑफ स्पीच, तो साथियों वर्ब से पहले जो भी आए वो सब्जेक्टिव केस होता है और सब्जेक्ट या तो नाउन बनेगा या प्रोनाउन, तो ये प्रोनाउन नहीं है, नाउन है। यहाँ सीडीएस में ये पूछा था smoking is injurious to health, तो यहाँ आप स्मोकिंग का बताना था तो क्या लिख देते, नाउन। आइए नेगेटिव बनाते हैं, सबसे वो इंट्रोगेटिव बनाते हैं। सबसे पहले आप एज लिखेंगे, आगे आप लिखेंगे ड्रिंकिंग, ड्रिंकिंग, उसके बाद नॉट नहीं दिया है तो आप लगा देंगे नॉट, आगे लिखेंगे हार्मफुल, हार्मफुल फॉर हेल्थ। ठीक है, क्वेश्चन मार्क लगाना ना भूलें। Is drinking not harmful for health, क्या मदिरापान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होता है? तो इसका मतलब हानिकारक होता है। No one would like to be insulted, कोई भी व्यक्ति अपमानित होना पसंद नहीं करेगा। तो नो वन आया है तो क्या लिख देंगे आप, हु, आगे would like to be insulted, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। या आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं इसे। सबसे पहले आप वुड लिख देंगे, उसके बाद आप लिख देंगे नो को एनी में, एनी वन, आगे आप लिख देंगे लाइक, पूरा लिख देना आप, ठीक है, लाइक टू बी इंसल्टेड। आगे money does not grow on trees, यानी कि पैसे या धन पेड़ों पर नहीं उगता है। तो ये बात सही भी है, जो कमा रहे हैं उनसे पूछिएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ डज आगे लेकर आ जाना है, उसके बाद आप लिख देंगे मनी, नॉट दिया है तो आप इसे हटा देंगे, सीधा लिखेंगे ग्रो ऑन ट्रीज। क्या धन पेड़ पर, पेड़ों पर उगता है? तो इसका मतलब है धन पेड़ों पर नहीं उगता है। ये आपका कठिन परिश्रम है जो आपको इस जीवन यापन के लिए, पैसे कमाने के लिए सक्षम या योग्य आपको बनाएगा। आगे है there can be no success without hard work. बहुत अच्छी लाइन है, यानी कि कठिन परिश्रम के बिना कोई भी सफलता नहीं हो सकती। तो सबसे पहले आप लिख देंगे कैन, उसके बाद आप लिखेंगे देयर, उसके बाद बी, नो को आप बदल देंगे एनी में, आगे लिख देंगे आप success without, without hard work, Question mark. Can there be any success without hard work, यानी कि क्या कठिन परिश्रम के बिना कोई भी सफलता हो सकती है? तो इसका मतलब है कोई भी सफलता नहीं हो सकती है। Joys and sorrows go together, यानी कि खुशी और आनंद एक साथ चलते हैं। आपने मूवी भी देखी होगी, कभी खुशी कब गम, ठीक है। तो आप यहाँ सबसे पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो क्या लेकर आएंगे, डू. उसके बाद आप लिख देंगे जॉयस एंड सॉरोज, ये आपका सब्जेक्ट है पूरा। नॉट नहीं दिया है तो आपको नॉट लगा देना है। आगे आप लिख देंगे गो टुगेदर क्वेश्चन मार्क, यानी कि क्या खुशी और दुख एक साथ नहीं चलते हैं। आगे इवन आंट्स, यानी कि यहाँ तक कि जो चींटी हैं, can teach us a lesson, वे भी हमें एक अध्याय सिखा सकती हैं। तो सबसे पहले आप लिखेंगे कैन, आगे इवन आंट्स। अब यहाँ नोट नहीं दिया है तो आपको नोट लगा देना है, नोट। ऐसे भी आप याद कर सकते हैं, अगर नोट दिया है तो हटा देंगे और नहीं दिया है तो लगा देंगे, ठीक है। आगे आप क्या लिखेंगे, teach us a lesson, question mark जरूर लगाएं, ठीक है। Can even ants not teach us a lesson, क्या जो चींटियां भी हैं वे हमें एक अध्याय नहीं सिखा सकती हैं? तो इसका मतलब है सिखा सकती हैं। Anyone will grow wise through experience, यानी कि कोई भी अनुभव के द्वारा बुद्धिमान हो जाएगा। एनी वन आ जाए तो आप हु का प्रयोग करते हैं यहाँ, हु। उसके बाद विल, अब नोट नहीं है तो नोट लगा दें। आगे आप लिख देंगे grow wise, grow wise through experience, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन मार्क। यानी कि अनुभवों के द्वारा कौन बुद्धिमान नहीं होगा, तो इसका मतलब है कोई भी अनुभवों के द्वारा बुद्धिमान हो जाएगा। या फिर ऐसे बना सकते हैं will, any का बताया था मैंने नो, आगे आप लिख देंगे वन, आगे ग्रो, ग्रो से पूरा लिख दें क्वेश्चन मार्क, ठीक है। अंतिम क्वेश्चन है स्वीट म्यूजिक प्लीजेज एवरीवन, यानी कि मधुर संगीत हर किसी को प्रसन्न कर देता है या आनंदित कर देता है। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो सबसे पहले आप लिखोगे डज, आगे आप लिख देंगे स्वीट म्यूजिक अब यहाँ नॉट नहीं है तो नॉट, प्लीज एज का केवल प्लीज रह जाएगा साथियों। प्लीज एडवर्ब भी होती है और प्लीज वर्ब भी, तो यहाँ एक वर्ब की तरह कार्य कर रही है, ठीक है। आगे आप लिख देंगे एवरीवन, एवरीवन और क्वेश्चन मार्क, ये हो जाएगा आपका आंसर। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है जिसका आपको आंसर मुझे कमेंट में एक बार फिर से चेंज करना है। अच्छा वो तो मैंने बताया नहीं क्या था, हाँ देयर ग्लोरी वाला, ये सुन लीजिएगा, मैं बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यही पूछा जाता है आपसे लगातार। तो दो तरीके हैं, सबसे पहले आप यहाँ कैन को आगे लेकर आ जाएं, उसके बाद लिख दें देयर ग्लोरी, देयर ग्लोरी। अब आपको एवर दिया है तो किसमें बताया था भैया मैंने एक बार बताइए, अरे बोल नहीं रहे हो यार, नेवर में। आगे आप लिख देंगे फेड और question mark, can their glory never fade question mark, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। मैच कर लीजिएगा अच्छे से। दूसरे प्रकार से भी आप बना सकते हैं, when can their glory fade, ऐसे भी बना सकते हैं आप, when can their glory fade, लेकिन ये ज़्यादा बेहतर है, गलती नहीं होगी। एक क्वेश्चन मुझे बताइएगा, हम्म, everybody, everybody knows, knows Gandhi ji. इसका आंसर आपको मुझे इंट्रोगेटिव सेंटेंस में बदलकर कमेंट में चाहिए। आई होप आपको कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में छोड़ सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए सामने। Thanks for watching.